नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश Tax Mantra, जिसमें कि हम टैक्स से जुड़ी आपकी जो काफ़ी सारी उलझने हैं उनको सुलझाने की कोशिश करते हैं, वो भी आसान भाषा में। अगर ऐसे में आपके कुछ सवाल हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं। सवाल पूछने का तरीका बेहद ही आसान है। आप हमारी मेल आईडी, ईमेल आईडी जो कि आपके स्क्रीन पर लगातार फ्लैश होती रहेगी, आप उस पर अपने सवाल हमें मेल कर सकते हैं और हमारी कोशिश यही रहेगी ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को शामिल करने की। लेकिन चलिए आज के शो की शुरुआत करते हैं और आज हम बात करेंगे estate planning की, यानी कि आपके विल से जुड़ी जो भी तैयारी है उससे उसके लिए क्या क्या प्रिपरेशन करनी चाहिए, किस तरीके की तैयारी करनी चाहिए, किन डॉक्यूमेंट्स का ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। क्योंकि हमारा जो दिमाग है वो लगातार इस बात पर बहस कर रहा होगा कि हमें विल की क्या ज़रूरत है, हमें estate planning की क्या ज़रूरत है, क्योंकि ना मेरे पास इतना पैसा है और मेरी इनकम भी इतनी नहीं है, आ, बाकी मैं बूढ़ा भी नहीं हूँ, तो मुझे क्या ज़रूरत है estate planning की, क्योंकि ये तो मृत्यु है, मृत्यु के बाद के आ, बाद की कहानी होती है, आ, उस पर अभी फोकस नहीं करना होता है। तो ज़्यादातर लोग इस बारे में सोचते होंगे, लेकिन हमें नहीं पता कि आगे भविष्य में क्या रखा है। और ये जो estate planning होती है, आ, ये सिर्फ आपके मृत्यु के विचार पर ध्यान केंद्रित करना नहीं है। अगर आप ऐसी परिस्थिति में भी हैं, आ, क्योंकि आज हम स्वस्थ हैं लेकिन कल का पता नहीं, तो ऐसी भी कुछ स्थिति आ सकती है जिसमें कि व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो जाए या डिसेबल जैसी स्थिति हो जाए, तो ऐसे में भी ये काफ़ी ज़रूरी है कि हम अपने विल की, हम अपने estate planning प्रॉपर तरीके से कर सकें। तो चलिए इस बात को आज हम विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे और इसमें हमारी मदद करेंगे जाने माने tax expert Balwant Jain. Balwant ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। तो आज का ये जो टॉपिक है, अपनी वसीयत तैयार करना, अपने विल को प्रॉपरली तैयार करना, इस पर ज़्यादातर लोग फोकस नहीं करते क्योंकि उनको लगता है कि ये तो सब अमीरों की बातें हैं। आ, लेकिन ये क्यों ज़रूरी है estate planning? पहले तो बताइए कि ये होता क्या है और उसको प्लान करने के अलग-अलग तरीके क्या होते हैं।
देखिए पूजा, ऐसा है, ब्रॉडली अगर कहा जाए तो estate planning का मतलब है आपके पास जितने भी असेट है वो आप किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं। तो इसके दो तरीके हैं, एक तो आप जब जिंदा हो उसी दौरान कर दो, और दूसरा है आप चाहें कि भाई मैं मेरी मौत के बाद में मेरी जो असेट है वो ट्रांसफ़र हो, वो विल के जरिए ट्रांसफ़र होती है अगर आपने विल बनाई है तो। विल नहीं बनाए तो फिर पर्सनल लॉ के हिसाब से ट्रांसफ़र होता है।
हम्म। इसकी इम्पोर्टेंस भी हमारे दर्शकों को समझाइए। आपने ये तो बताया कि estate planning क्या होती है, लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस कितनी है और अपने जीते जी ही ये किस तरीके से करनी चाहिए estate planning, इसके बारे में भी हमें थोड़ा गाइड कीजिए।
देखिए पूजा, ऐसा है कि आप कितने भी बढ़िया से बढ़िया लॉयर वगैरह अपॉइंट कर दें अपने विल वगैरह बनाने के लिए, पर उसमें भविष्य में डिस्प्यूट होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। तो आपको जहाँ तक हो सके आप जब तक जिंदा है तब तक ही अपना एस्टेट का प्लानिंग कर दें, मतलब कुछ हिस्सा अपने जिनको चाहते हैं आप ट्रांसफ़र करना उनको ट्रांसफ़र कर दें। तो ये जैसे आपका जीते जी ही आप देख पाएंगे कि आप इसको अपनी प्रॉपर्टी एंजॉय करने के लिए देना चाहते हैं, क्योंकि आप अगर आपकी डेथ हो गई और उसके बाद विल में कोई डिस्प्यूट हो गया तो हो सकता है आपकी इच्छा के अनुरूप असेट ट्रांसफर नहीं हो।
ओके, अगर किसी को गिफ्ट्स के ज़रिए एसेट के ट्रांसफ़र करने हैं तो उसके क्या फ़ायदे और नुकसान होते हैं? पहली बात तो क्या ये कर सकते हैं, अपने वसीयत में इस बात का मेंशन कर सकते हैं, और अगर ऐसा हम करते हैं तो फिर क्या फ़ायदे या नुकसान हैं?
देखिए पूजा, जैसे मैंने बताया ना कि जब तक आप जिंदा हैं तो आप अप, जिसको चाहें आप अपनी जो असेट है वो गिफ्ट के जरिए आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और मैंने जैसे फ़ायदा भी बताया कि आप अगर गिफ्ट के जरिए ट्रांसफ़र करते हैं तो आप अपनी आंखों से देख पाएंगे कि आप किस जिनको असेट देना चाह रहे थे वो लोग एंजॉय कर पा रहे हैं। और गिफ्ट के लिए ऐसा है कि आप के पास में वो प्रॉपर्टी होनी चाहिए, आप जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसके हिसाब से कॉम्पिटेंट होने चाहिए, गिफ्ट के लिए कोई कंसिडरेशन नहीं होना चाहिए, और आप जो गिफ्ट कर रहे हैं उसके इंटेंशन क्लियर होनी चाहिए कि भाई मैं ये प्रॉपर्टी गिफ्ट दे, मैं देना चाहता हूं, और जिसको गिफ्ट में देना चाहते हैं जो डोनी है उसको आपकी लाइफ टाइम में उस गिफ्ट को एक्सेप्ट करना जरूरी है। अगर जो डोनर है, जो देने वाला है, उसकी लाइफ टाइम में अगर डोनी ने गिफ्ट को एक्सेप्ट नहीं किया है तो वो गिफ्ट वॉइड हो जाती है। मतलब जो रेसिपिएंट है उसके द्वारा गिफ्ट का एक्सेप्ट करना जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है।
हम्म, तो अगर estate planning गिफ्ट्स के ज़रिए किया जाए तो फिर उस पर टैक्स के नियम क्या कहते हैं?
देखिए पूजा, ऐसा है कि जो सेक्शन 56(2)(10 के हिसाब से कोई भी व्यक्ति गिफ्ट देता है तो जो देता है उस पर कोई टैक्स लाइबिलिटी नहीं है। पहले जैसे एस्टेट ड्यूटी थी, परंतु अभी जो गिफ्ट टैक्स गिफ्ट पे जो लाइबिलिटी टैक्स लाइबिलिटी है वो रेसिपिएंट पे है। तो अगर रेसिपिएंट को पूरे साल में पचास हजार रुपये तक गिफ्ट मिलती है तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। पर एक बार यह फिगर जो है सब गिफ्ट को मिला के, सब सोर्स से मिला के पचास हजार से ज़्यादा हो गया तो पूरी की पूरी गिफ्ट जो एग्रीगेट वैल्यू है उसके ऊपर टैक्स लगेगा। मतलब वो जो रेसिपिएंट है उसकी इनकम में ऐड किया जाता है और जो मार्जिनल स्लैब रेट है उसके हिसाब से टैक्स लगेगा।
और अगर ये जो गिफ्ट्स हैं आ, ये मान लीजिए पचास हज़ार तक तो खैर आपने बताया कि आ, किसी तरह का कोई टैक्स नहीं लगता, टैक्स लाइबिलिटी नहीं बनती, लेकिन मान लीजिए ये गिफ्ट्स पचास हज़ार से ज़्यादा के वर्थ के हुए तो फिर क्या उस पर टैक्स लगेगा?
नहीं, मैंने बताया ना कि पचास हजार से ज़्यादा हो गया तो टैक्स लगेगा, परंतु जो कुछ स्पेसिफाइड रिलेटिव्स है उनको आप बिना सीमा के कितने भी गिफ्ट दे सकते हैं। मतलब वो जो उनके हाथ में वो टैक्सेबल नहीं होगा, जिसमें उसमें आपके आपका आप है, आप, आपके स्पाउस है, आपके भाई बहन, उनके जो जीवन साथी है, उनके बच्चे वगैरह है और, और उनके लीनियन असेंडेंट डिसेंडेंट है, वो सब शामिल है। मतलब उन लोगों को अगर आप गिफ्ट दे रहे हैं तो उनके हाथ में टैक्स फ्री होगी बिना किसी सीमा के। परंतु अगर आप आपके कोई जैसे नॉन रिलेटिव को गिफ्ट के जरिए अगर आप, आपके लाइफ टाइम में ट्रांसफर करना चाहते हैं तो उसकी मेजर टैक्स इम्प्लीकेशन है, क्योंकि अगर असेट की वैल्यू पचास हज़ार से ज़्यादा, गिफ्ट की वैल्यू पचास हज़ार से ज़्यादा है या आप पचास हज़ार से कम दे रहे हैं पर सामने वाले को कुल मिला के पचास हज़ार से ज़्यादा की गिफ्ट मिल रही है तो उसको पूरी की पूरी अमाउंट पे उसकी जो हाईएस्ट टैक्स रेट एप्लीकेबल है उसके लिए रेसिपिएंट को उस पर टैक्स भरना पड़ेगा।
बिल्कुल। अब बलवंत जी, अब फिर ये समझना चाहेंगे कि मान लीजिए किसी की मृत्यु हो गई हो तो फिर ये जो ट्रांसफ़र ऑफ एसेट्स है ये किस किस तरीके से किया जा सकता है?
देखिए पूजा, ऐसा है कि अगर जो जो डिसीज्ड है, जिनकी डेथ हो गई है, उन्होंने अगर कोई वसीयत नहीं बनाई है या वसीयत बनाई है पर कुछ असेट्स को उसमें इंक्लूड नहीं किया है, तो ऐसी स्थिति में जो मरने वाले हैं उसकी जितनी भी संपत्ति असेट्स वगैरह है वो उसके पर्सनल लॉ के हिसाब से उनकी डेथ पे ही इमीडिएटली ट्रांसफ़र हो जाती है। परंतु अगर मरने वाले ने वसीयत बनाई है और वसीयत में जो जो प्रॉपर्टी छोड़ी है तो वो प्रॉपर्टी जो वसीयत को एग्जीक्यूट करने के लिए एग्जीक्यूटर अपॉइंट किया जाता है, और अगर एग्जीक्यूटर अपॉइंट नहीं किया तो बेनिफिशरी में से भी कोई एग्जीक्यूट कर सकता है। तो जब वो एग्जीक्यूटर जो असेट को डिस्ट्रीब्यूट करेगा आपके नाम से, तब वो आपके आपकी प्रॉपर्टी मानी जाएगी। तो जैसे जैसे जो बिना वसीयत के जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो गई इमीडिएटली डेथ पे, जिसको इंटेस्टेट सक्सेशन कहते हैं, तो उस केस में हो सकता है प्रॉपर्टी आपके हाथ में नहीं आएगी, परंतु आपकी जो इनकम है उस पर जो टैक्स भरने की लाइबिलिटी है वो इमीडिएटली डेथ के बाद में आपके ऊपर आ जाएगी। तो और जो जो विल के जरिए जो प्रॉपर्टी आ रही है उस पर आपकी टैक्स की लाइबिलिटी आपके हाथ में जब असेट आती है, मतलब जब आपके नाम से ट्रांसफर हो जाती है तो तब आएगी। तो जैसे इंटेस्टेट सक्सेशन है, जैसे बिना वसीयत के अगर किसी की प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो जाती है तो जिसकी डेथ हो रही है उसको सिर्फ उसकी, उसके जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव को उनकी डेथ तक का, एक अप्रैल से कि उनकी डेथ तक की जो इनकम है उस पर वो, वो आईटीआर भरना पड़ेगा। पर वसीयत अगर बनाई हुई है तो उस केस में जो एग्जीक्यूटर्स है उनको और लीगल रिप्रेजेंटेटिव को दो आईटीआर भरने पड़ेंगे। एक तो जो एक अप्रैल से के जो डेथ, डेट ऑफ डेथ है उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव आईटीआर फाइल करेंगे, और डेथ की बाद में जब तक प्रॉपर्टी पूरी डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती है तब वो एग्जीक्यूटर फाइल करेंगे as an estate of the deceased.
ठीक है, तो आप ये जो वसीयत है इस पर भी थोड़ी क्लैरिटी लेना चाहेंगे। ये जो वसीयत है ये कौन बना सकता है? क्या कोई लीगल हायर है, लीगल अथॉरिटी है जिसको कि कानून की नज़र में एक लीगल माना जाता है, या फिर ये वसीयत कोई भी बना सकता है? और विल बनाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
देखिए पूजा, ऐसा है जो इंडियन सक्सेशन एक्ट है उसके हिसाब से कोई भी व्यक्ति जो कॉम्पिटेंट है, जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के हिसाब से कॉम्पिटेंट है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, वो वसीयत बना सकता है। मतलब उसकी जो मानसिक स्थिति है वो एकदम सही होनी चाहिए। लॉ में ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपको कोई स्टैम्प पेपर पे वसीयत बनानी पड़ेगी, आप वसीयत प्लेन पेपर पे भी बना सकते हैं। वसीयत जो आप जो बनाई है, जो उसको टेस्टेटर बोलते हैं, उसको जो जो वसीयत है उसके पे दो विटनेस के सिग्नेचर होने जरूरी है, और वो सिग्नेचर सिर्फ इस बात की गवाही देते हैं कि वसीयत बनाने वाले ने उसके सामने वो वसीयत पे सिग्नेचर किए हैं। मतलब वसीयत में क्या लिखा है वो टेस्टेटर को बताने की जरूरत नहीं है। वैसे लॉ में व्हील को रजिस्टर करवाने का मैंडेटरी नहीं है, परंतु भविष्य में डिस्प्यूट को अवॉइड करने के लिए मेरा सुझाव रहेगा कि आप जब भी वसीयत बनाए उसको रजिस्टर करा दें। आपने एक बार वसीयत बना दी तो उसको आप भविष्य में जितनी बार चेंज करना है या उसको खारिज करके नहीं बनानी है, जितनी बार चाहे उतनी बार बना सकते हैं। आप दिन में चाहे तो तीन चार बार वसीयत बना सकते हैं, मतलब उस पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। परंतु अगर आपने वसीयत रजिस्टर करवाई है तो फिर आपको हर नई वसीयत को रजिस्टर करवाना चाहिए।
ठीक है, तो एक थोड़ा और हम थोड़ा इसको और क्लैरिटी से समझना चाहेंगे कि ये वसीयत किनके द्वारा बनवानी चाहिए, क्योंकि एक आम धारणा है कि आ, ये लॉयर के जो अमीर लोग होते हैं तो वो तो जब उनकी काफ़ी जायदाद संपत्ति होती है तो फिर तो वो एक वकील को हायर कर ही लेते हैं, बट और किन किन के द्वारा आप ये वसीयत बना सकते हैं?
देखिए, ऐसा है कि वसीयत बनवाने के लिए मेरे हिसाब से कोई एडवोकेट वगैरह अगर आप मिल जाए तो ठीक है, परंतु अगर कॉस्ट बहुत प्रोहिबिटिव हो तो आप प्लेन प्लेन पेपर पे सादी भाषा में भी आपके मन में जो विचार आते हैं कि आपकी कौन सी प्रॉपर्टी किसको जानी चाहिए, वैसा अपनी भाषा में लिख सकते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो वसीयत अगर आप जैसे एडवोकेट से भी बनाई है तो उस समय तो जो जो विटनेस है उनका होना जरूरी नहीं है। जब वो टेस्टेटर साइन करेगा वसीयत पे तब उसको आ, उनका विटनेस का होना जरूरी है। और अगर विटनेस नहीं है वहां पे तो टेस्टेटर ने साइन कर दिए तो वो उनको कह सकते हैं कि भैया ये मेरी सिग्नेचर, ये मैंने वसीयत मैंने साइन की है, तो वो जो विटनेस है वो वसीयत पे साइन कर सकते हैं। परंतु अगर वसीयत साइन नहीं की हुई है तो वो वसीयत वैलिड नहीं मानी जाती है। दो टेस्टेटर होना चाहिए। और मेरी राय में प्रेफरेबली आपका अगर फैमिली डॉक्टर है तो फैमिली डॉक्टर को ही विटनेस बना दीजिए, जिससे भविष्य में कभी भी यह प्रश्न उठे कि वसीयत बनाने वाले की मानसिक स्थिति सही नहीं थी, तो उसमें वो डॉक्टर विटनेस हो सकते हैं कि भाई नहीं मैंने सिग्नेचर की है और जो वसीयत बनाने वाले की मानसिक स्थिति एकदम सही थी।
वसीयत बनाना, estate planning करना, ये सिर्फ आपके मृत्यु से जुड़ा आ, से जुड़ी मृत्यु पर मतलब ध्यान केंद्रित करके इसको ना बनाया जाए, आ, ये बाकी जगह भी आ, काम कर सकती है। जैसे मान लीजिए आज हम स्वस्थ हैं, कल कुछ हो जाए, कुछ डिसेबिलिटी फैक्टर, कुछ डिसेबिलिटी हो जाए, आ, कोई बड़ी दुर्घटना हो जाए, तो उस केस में भी ये वसीयत बड़ी काम में आ सकती है, ऐसा मैंने सुना है। क्या आप भी इसे वाकिफ़ रखते हैं? और मृत्यु के अलावा भी क्या कोई और भी इवेंट्स हैं जिनके लिए हम अपनी विल पहले से ही तैयार करके रखें?
देखिए, ये जो आप जो शायद बात कर रही है वो लिविंग विल की बात कर रही है, जिसके अंदर आप आप किसी को अथॉरिटी दे देते हैं कि अगर मैं वेजिटेबल पोजीशन में हो गया, मतलब बस मेरे को सिर्फ आर्टिफिशियल लाइफ सपोर्ट सिस्टम के जरिए जिंदा रखा जा, जा रहा है, और आप अगर नहीं चाहते हैं कि आपके फैमिली मेंबर वगैरह पे आ, आ, मतलब आर्थिक बोझ वगैरह पड़े, तो आप जो लिविंग विल के जरिए आप अपनी मंशा जाहिर कर सकते हैं कि मुझे आर्टिफिशियली जो कोमा में रख के जिंदा नहीं रखा जाए और मेरे जो रिलेटिव है वो मेरे बिहाफ पे मेरी मेरी जो लाइफ के बारे में डिसीजन ले पाएंगे।
हम्म। वसीयत बनाने से जुड़ा एक और मिथ है बलवंत जी, इसको अमूमन यही माना जाता है कि ये तो वही लोग बनाते हैं जिनके पास बहुत संपत्ति है, बहुत बड़ी जायदाद है जो वो पीछे छोड़ के जाना चाह रहे हैं। एक आम हाउसवाइफ, एक आम होम मेकर जिनके पास ज़्यादा कुछ इनकम नहीं होती, उन्हें वसीयत बनाने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन ऐसा नहीं है, उनके भी अपनी अपनी छोटी सेविंग्स हैं, कुछ ज्वेलरीज होती हैं होम मेकर्स के पास, हाउसवाइफ के पास। तो क्या उस केस में भी आ, उन्हें विल बना लेनी चाहिए? मेरा कहने का मतलब है, क्या इसका कोई पैमाना है कि अगर आपके पास इतना इनकम हो, इतनी जायदाद हो तो आपको विल बनाना चाहिए, बाकी छोटे मोटे इनकम के लिए, छोटे मोटी आपके सेविंग्स के लिए या ज्वेलरी के लिए इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती?
देखिए पूजा, ऐसा है, वसीयत बनाने के लिए कोई पैमाना नहीं है कि आपके पास में पाँच लाख की असेट होनी चाहिए या दस लाख की होनी चाहिए, बराबर है। तो मेरी राय में तो जैसे ही आपने कोई सेविंग बैंक अकाउंट खोल दिया वैसे ही आपको एक वसीयत बना देनी चाहिए। और वैसे भी मैंने बताया कि वसीयत पे कोई स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगती है, आप बिना लॉयर को अपॉइंट किए भी वसीयत प्लेन अपनी भाषा में वसीयत बना सकते हैं, तो वो बिना खर्चे का काम काज है, तो क्यों नहीं करना चाहिए। उससे क्या होता है, जो आपके बाद में जो आप जिन लोगों को पीछे छोड़ के जा रहे हैं उनको आपकी संपत्ति प्राप्त करने में ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। नहीं तो जैसे बैंक वगैरह में है या आपकी जो बैंक में आपके पैसे वगैरह पड़े रहते हैं तो वो थोड़ी थोड़ी ज़्यादा दिक्कत आ जाती है वो पैसा क्लेम करने में। पर अगर आपकी विल बनी हुई है और अगर विल आप सबमिट कर दो बैंक को तो आपके जो जिसके नाम से जो पैसा असाइन किया हुआ है, बिक्वेत किया हुआ है, उनको वो पैसा बैंक दे देती है। तो मेरे हिसाब से तो आपको जैसे ही बैंक अकाउंट खोल दिया या कोई भी एसेट आपके हाथ में आ जाए, आपको विल बना देनी चाहिए। और आपने जैसे पूजा स्टार्ट में ही बता दिया कि ज़िंदगी अनिश्चित है, आज आप सो रहे हैं सुबह उठ पाएंगे, या आज आप ऑफिस जा रहे हैं शाम को घर लौट पाएंगे, उसकी कोई गारंटी नहीं है। तो मेरे मैं सब व्यूअर्स को कहना चाहूँगा कि आप अपनी जो वसीयत है तुरंत ही बना दीजिए। अगर आप वकील की मदद लेना चाहते हैं तो आप बाद में मदद ले लीजिए, एक बार बार को आप अपना वर्किंग विल बना सकते हैं, फिर फिर आप चेंज कर दीजिए। और जिस और कुछ नहीं लिखना है आपको तो आप लिख सकते हैं कि मेरा जो कुछ है वो मेरे जीवन साथी का है। ये आपकी एक लाइन की सिंपल विल हो गई, आप साइन कर दो और दो लोगों से बस विटनेस की साइन करा दो, ये आपका एकदम इमरजेंसी में विटनेस का काम हो गया, अपना विल का काम हो गया।
ठीक है, तो आप ये कह रहे हैं कि ये जो प्लानिंग है ये वकील के अलावा भी आप कर सकते हैं। एक नॉर्मल राइटअप लिख लीजिए या एक नॉर्मल पेपर में भी अगर आप अपनी बात लिख देते हैं और वहाँ पर अगर आपके सिग्नेचर हैं और विटनेस के सिग्नेचर है तो भी वो आ, कानून की नज़र में जायज़ है, ये आप कहना चाह रहे हैं?
अब देखो ऐसा है कि आपके पास बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी है तो और फिर आप उसमें कि भाई कौन सी प्रॉपर्टी किसको दे रहे हैं उसमें कंफ्यूजन का चांस है, तो आपको लॉयर अपॉइंट करना चाहिए। बाकी नहीं तो जैसे मैंने आपको वन लाइन की विल बता दी कि भाई आप हर हर कोई व्यक्ति जो शादीशुदा है वो अपनी सब प्रॉपर्टी पहले अपनी वाइफ को या अपने हस्बैंड को देना चाहेगा और उसके बाद बच्चों को देना चाहेगा, तो वो वन लाइन की वसीयत भी काम कर जाएगी पूजा।
तो मान लीजिए अगर ऐसे में कुछ डिस्प्यूट हो जाए तो फिर क्या करें? तब भी क्या वो जो कागज़ रहेगा या जो भी हमने लिखा हुआ है तब भी क्या वो जायज़ है?
अगर वैलिड वैलिड विल है जिसमें दो विटनेस की साइन है, बस वो बहुत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
ठीक है, और अगर ऐसा कोई एसेट जो वसीयत के ज़रिए मिले और उसको हम तुरंत बेचें तो फिर ऐसे में क्या करना चाहिए? आ, क्या अगर ऐसा निर्णय ले ले तो फिर टैक्स लाइबिलिटी तुरंत उसमें बन जाएगी?
हाँ देखिए पूजा, ऐसा है कि भले आपको कोई भी प्रॉपर्टी भले आपको वसीयत के जरिए मिली है या सामने वाला वसीयत नहीं छोड़ के गया और आप लीगल एयर है और आपके हाथ में वो प्रॉपर्टी आती है, तो जब आपके हाथ में प्रॉपर्टी आती है तो 50 सेक्शन 56 टू 10 के हिसाब से उसको इनहेरिटेंस माना जाता है और इनहेरिटेंस में कोई टैक्स लाइबिलिटी नहीं है।
ठीक है, तो आज हमने चर्चा की estate planning, यानी कि आप अपनी वसीयत किस तरीके से बनाएं उसके बारे में आज हमने चर्चा की है। उम्मीद है आपको मदद मिली होगी और अगर इससे जुड़े कुछ और भी सवाल हैं जो हमसे छूट गए हों, हमसे मिस हुए हों, वो आप हमसे पूछ सकते हैं। इस बीच कुछ दर्शकों के सवाल भी हमें मिल रहे हैं। एक दर्शक का सवाल आया है, इन्होंने पिछले साल एक प्रॉपर्टी खरीदी थी जो कि इस साल इन्होंने बेच दी है। अब ये जानना चाह रहे हैं कि इस पर short gain capital gain tax 15% का लगेगा, ये करना सही होगा या फिर वो जो इनकम इनको मिली है वो रेगुलर इनकम में ये ऐड कर दे। क्या करना बेहतर होगा जिससे कि इनकी टैक्स लाइबिलिटी कम हो सके और अपना कैपिटल गेन जो है वो कैसे कैलकुलेट करे? बलवंत जी, इनको क्या सलाह देंगे आप?
देखिए पूजा, ऐसा है कि जो व्यूअर है उनको कुछ कंफ्यूजन है। पंद्रह परसेंट का जो टैक्स रेट जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का है ना, वो लिस्टेड शेयर्स और इक्विटी म्यूचुअल फंड जिस पे एसटीटी का पेमेंट हुआ है उस पे ही लागू होता है, बाकी बाकी एसेट क्लास पे लागू नहीं होता है। तो जैसे ये इन्होंने तो एक साल एक साल के भीतर भीतर बेचा है, मतलब निश्चित रूप से 24 महीने तो पूरे नहीं किए हैं, तो वो जो प्रॉपर्टी जो उस पर जो प्रॉफिट हो रहा है वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है। और ये वाला जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है वो आपकी जो ऑर्डिनरी इनकम है उसके बराबर गिना जाता है और आपकी स्लैब रेट के हिसाब से उस पर टैक्स लगेगा। एक बात और मैं पूजा जो जो estate planning के संदर्भ में बताना चाहूँगा कि आप जो जब आपको इनहेरिटेंस मिलता है तब आपकी कोई टैक्स लाइबिलिटी नहीं है, परंतु जब आपको जो असेट इनहेरिटेंस में मिली है वो जब भी बेचेंगे तब आपको उस पर टैक्स लग, लगेगा। जैसे कई सोचते हैं कि भाई चूंकि इनहेरिटेंस टैक्स फ्री है तो बेचने पे जो पैसा आया वो पूरा टैक्स फ्री है। कई लोग ऐसे हैं जो सोचते हैं कि मेरी तो कोई लागत है ही नहीं तो पूरे के पूरे पे मेरे को कैपिटल गेन भरना पड़ेगा। वैसा नहीं है। कैपिटल गेन की कैलकुलेशन के लिए आपको जो पुराने जो जो जिससे असेट मिली है, जो उनमें जो जो प्रीवियस ओनर में से जिसने भी उसका भुगतान किया है, जैसे आपको आपके फादर से मिली, फादर को उनके फादर से मिली और उन, उन, आपके दादा ने खरीदी थी, तो जो आपके दादा की कॉस्ट है वो आपकी कॉस्ट मानी जाएगी। और आपके दादा से लेके आप जब तक बेचते हैं तब तक जितना पीरियड है वो होल्डिंग मतलब पीरियड माना जाएगा लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म डिटरमाइन करने के लिए। जहां तक इंडेक्सेशन का सवाल है, सेक्शन 48 तो कहता है कि भाई इंडेक्सेशन तभी से मालूम लागू पड़ेगा जब से जो असेसी है, जो टैक्स पेयर है, उसके हाथ में वो प्रॉपर्टी आई है। परंतु बहुत सारी हाईकोर्ट ने अपने डिसीजन में कहा है कि जब होल्डिंग पीरियड जो प्रीवियस ओनर्स से आ रहा है, कॉस्ट भी प्रीवियस ओनर की ले रहे हैं, तो लॉजिकली इंडेक्सेशन भी उस टाइम से अलाउ होना चाहिए।
ठीक है, एक और सवाल आया है आ, हमारे एक दर्शक का, जिन्होंने तीस हज़ार में आ, अपना एक अपार्टमेंट है जो कि रेंट आउट कर लिया है। अब वो दूसरे प्रॉपर्टी में रेंट लेना चाह रहे हैं जो कि बीस हज़ार जिसकी वैल्यू है। तो क्या IT law में, IT कानून में ऐसा कुछ तरीका है जिससे ये दोनों इनकम वो क्लब कर दें और जो डिफरेंस दस हज़ार का बचता है उसी पे टैक्स लाइबिलिटी बने? आ, क्या, क्या ऐसा कुछ तरीका है बलवंत जी? क्योंकि हम देखते हैं अमूमन इस तरीके की सिचुएशन तो मेरे सामने भी पर्सनली आई है कि एक तरफ लोग कहीं घर खरीद लेते हैं उसको रेंट पे दे देते हैं और दूसरी जगह वो लोग खुद रेंट पे रह रहे होते हैं, तो टैक्स बच सके उनका इस केस में, क्या ऐसा कुछ तरीका है इसमें?
देखिए पूजा, ऐसा है कि इनकम टैक्स एक्ट में जो आपकी प्रॉपर्टी है रेंट आता है, उस पे टैक्सेशन के अलग रूल है। आप रेंट जो पेमेंट करते हैं उस पर टैक्स बेनिफिट के अलग रूल है। तो आप जो रेंट पे कर रहे हैं उसके सामने जो रेंट रिसीव हो रहा है उसको एडजस्ट करने का इनकम टैक्स में एक्ट में कोई रूल नहीं है। आप जो आपको जो किराया आ रहा है उस पर आपको थर्टी परसेंट का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा। अगर आपने होम लोन वगैरह लेके रखा है तो आपको उस पर इंटरेस्ट का और प्रिंसिपल का जो बेनिफिट है वो मिलेगा। अगर परंतु एक बात बता, जितना भी आप इंटरेस्ट पेमेंट कर रहे हैं वो पूरा का पूरा डिडक्शन मिलेगा, परंतु हाउस प्रॉपर्टी के हेड में जो लॉस है वो दो लाख रुपए तक ही आप क्लेम क्लेम कर पाएंगे दूसरी इनकम के सामने, और अगर ज्यादा लॉस होता है तो वो लॉस कैरी फॉरवर्ड होगा। जहां तक प्रश्न जो आप रेंट पेमेंट कर रहे हैं, तो अगर आप सैलरीड है और आपको एचआरए का बेनिफिट मिल रहा है तो आप एचआरए क्लेम कर सकते हैं। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है या सैलरीड है परंतु आपको एचआरए नहीं मिल रहा है तो जो आप रेंट पेमेंट कर रहे हैं उसके लिए सेक्शन 80 जीजी में डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। मैक्सिमम महीने का पाँच हज़ार रुपया है।
बिल्कुल, यानी दोनों ही इनकम आपकी अलग अलग है, दोनों का ट्रीटमेंट अलग है, तो अलग ही तरीके से करना होगा। ये क्लब करने का कोई भी नियम कानून आईटी लॉ में तो नहीं है। ऑल राइट, चलिए इसी नोट के साथ बलवंत जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज समय देने के लिए और हमारे साथ इस चर्चा में आ, अपने व्यूज़ शेयर करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलिए फिलहाल Tax Mantra में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।